नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। अगर आप देखो तो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की चहलकदमी फिर से शुरू हो गई है और यह दिसंबर का महीना, जनवरी का महीना, हर साल उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड एकदम अचानक से जगता है, बहुत तेजी से जगता है और उसके बाद सालों साल खाली बैठ जाता है, शांत बैठ जाता है, ऐसा लगता है कुंभकर्ण की नींद सो रहा हो। हालांकि ये स्टेटमेंट अगर भर्ती बोर्ड के बारे में बोला जाए तो बिल्कुल ही सही है। एक बार फिर से चहलकदमी मची हुई है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड से और इस बार जो मोस्ट अवेटिंग वैकेंसी है आपके लिए उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल, ये भी आपकी दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक NOTIFICATION जारी होने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि इनकी एक जो बहुत बड़ी खोज थी एजेंसीज को लेके पेपर कौन कंडक्ट कराएगा वो उन्हें मिल चुकी है और इसका आप सीधा सबूत देख सकते हैं कि radiooperator और जो आपका एग्जाम होना था उसका एजेंसी मिल गई है और उसकी जो एग्जाम की डेट है इन्होंने बोल दिया है कि जनवरी के लास्ट वीक तक ये क्या करा लेंगे, पेपर भी करवा लेंगे। तो radiooperator जो असिस्टेंट ऑपरेटर, headoperator, कमसाला कमसारी की तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे तो तैयार ही रहे पेपर के लिए। इसके अतिरिक्त अगर देखा जाए तो कुल मिला के बासठ हजार पद आपके आने वाले हैं, जिनमें से सबसे पहला आपका उत्तर प्रदेश कांस्टेबल का पद है, उसके बाद UPSI के लगभग सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ पद हैं, COMPUTEROPERATOR के लगभग हजार से ज्यादा पद हैं, UPSI स्टेनो जो आपके लिपिक संवर्ग के हैं इसके भी अच्छे खासे पद आ रहे हैं, जेल वार्डर के लगभग चौबीस सौ पच्चीस सौ पद हैं और रेडियो और headoperator के चौबीस सौ तीस पद जो हैं इसमें अगर देखा जाए तो इसके पेपर आपका जनवरी के लास्ट वीक में इन्होंने बोल भी दिया है। हालांकि हमसे पहले न्यूज़पेपर वाले और भी ज्यादा एक्टिव हो जाती है, ये कटिंग आपने सुबह से कई बार देख भी लिया होगा, नहीं देखा होगा तो मैं इसको एक बार बता दूं, ये हिंदुस्तान जॉब्स का है और इन्होंने ये बताया है कि बासठ हजार छह सौ चौबीस पद, जिसमें से बावन हजार छह सौ निन्यानवे पद केवल कांस्टेबल की बात किया जा रहा है, ठीक है। इसमें और ये लगभग तिरपन हजार पद कम नहीं होते हैं, बहुत ज्यादा पद होते हैं अगर देखा जाए तो। फिर उसमें बाकी, अ, जो संवर्ग हैं उनके भी यहाँ पे वैकेंसीज अगर आप देखोगे तो जेल वार्डर के अट्ठाईस सौ पद के जिक्र किए हैं, यहाँ पे पुलिस सब इंस्पेक्टर के चौबीस सौ उनहत्तर, पुलिस radiooperator के, ये आपका इसका फॉर्म वगैरह भरा ही जा चुका है, लिपिक संवर्ग के पांच सौ पैंतालीस है, एसआई एएसआई। हालांकि ये बढ़ेगा, इन्होंने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है बट एग्जैक्टली इनकी इंफॉर्मेशन करेक्ट नहीं है, ये सारे पद कम कम करके किए हैं। आने में जो आ, बोल सकते हैं कि आ सकते हैं पद लिपिक संवर्ग में भी, COMPUTEROPERATOR में भी, इससे बढ़ के आएंगे। कुल मिला के लगभग एक हजार प्लस पद जाएंगे COMPUTEROPERATOR में और करीबन नौ सौ प्लस पद जाएंगे आपके लिपिक संवर्ग में जो आपके आने वाले हैं। खिलाड़ी कोटे के बाकी पांच सौ इक्कीस पद तो आई हैं। तो अभी आप देखो तो यहाँ पे अपनी तैयारी आप लोग जो एकदम पॉज कर दिए थे वो फिर से कर दो। एक चीज बहुत बड़ा जो मुद्दा होता है एज रिलैक्सेशन का, उसके बारे में भर्ती बोर्ड ने ऐसा कुछ भी करने के लिए मना किया है। अभी कुछ भी ऐसा एज रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशन से संबंधित कुछ भी नहीं होने वाला है। लेकिन आप लोग जो जितने भी हो, क्योंकि नुकसान तो होता ही है 2018-19 के बाद कांस्टेबल की भर्ती अब आ रही है लगातार पांच साल और बहुत सारे बच्चे ओवर एज हो जाते हैं। बट जो नए बच्चे मैं उनको ये बताऊंगा कि इस बार मौका मत भूनाओ। आप कोई भी एग्जाम दोगे, आप चाहे कांस्टेबल का एग्जाम दोगे, आप चाहे यूपीएसआई का एग्जाम दोगे, चाहे लिपिक संवर्ग में एसआई एएसआई का एग्जाम दोगे, या फिर आप COMPUTEROPERATOR का एग्जाम दोगे, कुछ पोर्शन आपको कंफर्म पढ़ने होते हैं, एक ही पढ़ना होता है। जैसे आप हिंदी अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो, जीएस अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो, और सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो रीजनिंग का पूछा जाता है, क्योंकि रीजनिंग में मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग, आईक्यू, सब कुछ, इंटेलिजेंस, सब कुछ मिला के ये पूछते हैं। तो हर पेपर में अगर देखा जाए तो ओवरऑल 35 टू 40% पूरे पेपर का वेटेज केवल रीजनिंग लेके जाता है। तो इन तीन पोर्शन को आप स्ट्रॉन्ग कर दो, बाकी किसी में आपका क्या पूछता है, कंप्यूटर पूछता है, किसी में केवल मैथ्स पूछता है, किसी में कुछ पूछता है, वो एक अलग पार्ट है जो अलग से पूछेगा। ये तीन पार्ट लगभग आपके सारे ही पेपर में, आप किसी के भी तैयारी करने जाओगे, इवन radiooperator है, इसमें भी आप क्या करोगे, इसकी भी आप तैयारी इन तीन सेक्शन के बदौलत ही करोगे। तो ये तीन सेक्शन आप अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो। जो स्पेशल सेक्शन है, जैसे सबसे पहले आपका radiooperator का लगा हुआ है। radiooperator के बच्चों मैं आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा जो फिजिक्स के आपने परेशान हो, आपके लिए रात को 9 पीएम पे डेली बेसिस पे, डेली बेसिस पे मैं फिजिक्स की क्लास लेके आ रहा हूं। और ये क्लास जो आपकी होगी ये थियरी प्लस एमसीक्यू होगी। थियरी प्लस एमसीक्यू कहाँ पे होगी ये भी आप समझ लो कि Pariksha Plus यूट्यूब पे बहुत ही क्वालिटेटिव, Pariksha Plus यूट्यूब पे इसका बैच भी हमने चलाया था, बैच लगभग कंप्लीट हो गया था। वहां पे जो टॉपिक छूटी है सब कुछ हम लोग radiooperator की ये जो फिजिक्स और साइंस वाली क्लास है, ठीक है, खासकर फिजिक्स की क्लास, इसे मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा। 9 पीएम से किस तारीख से स्टार्ट होगी यह मैं आपको बता दूं, तो यह आपके स्टार्ट होगी 16 दिसंबर से। कब से स्टार्ट होगी? 16 दिसंबर से स्टार्ट होगी और सारे टॉपिक 9 पीएम से। तो आप अभी से ही Pariksha Plus चैनल अगर आप सब्सक्राइब ना किए हो सब्सक्राइब कर लो, और 9 पीएम पे 16 दिसंबर से डेली हम लोग क्या करेंगे, फिजिक्स की क्लास, एमसीक्यू प्लस थ्योरी, बहुत विद्वत एकदम एग्जाम ओरिएंटेड जो 35-40 क्लास होगी वो कवर करेंगे। इस सेशन में बस इतना ही। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए लाइक अवश्य करिएगा। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।